Hey guys, subscribe and click on the bell icon to get more amazing content from IH&T.
नमस्कार। Welcome to sleep stories with me Jayshree Khatri. आज के इस पॉडकास्ट में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही खूबसूरत कहानी। कहानी है बूढ़ी दादी और उसकी बहादुरी की। एक राज्य में कम पढ़े लिखे यानी कि अज्ञानी लोग रहते थे। वहाँ का राजा भी अज्ञानियों में ही गिना जाता था। राज्य की खुशहाली उस समय भंग हो गई थी जब सभी एक अनजाने डर के बीच में ज़िंदा रहने की कोशिश कर रहे थे। रात के समय राज्य में किसी घंटे की टन टन की आवाज़ आती थी। इसी कारण पूरे राज्य में डर फैला हुआ था। सभी नगरवासी यह समझते थे कि यह सब कोई भूत कर रहा है। इस भूत के आतंक से वहाँ का राजा भी चिंतित था, मगर किसी के समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। एक दिन राजा ने राज्य के महामंत्री को बुलाकर घोषणा करवाई कि जो कोई भी इस घंटे वाले भूत से सदा सदा के लिए छुटकारा दिलवाएगा, उसे मुँह मांगा इनाम दिया जाएगा। महामंत्री ने राजा की आज्ञा का पालन करते हुए आसपास के सभी नगरों में घोषणा करवा दी। एक गाँव में एक दादी माँ रहती थी। वह अत्यधिक गरीब किंतु साहसी भी थी। बूढ़ी दादी माँ के साहस की चर्चा आसपास के इलाकों में फैली हुई थी। राजा की घोषणा सुनते ही उसने भूत को मारने की ठान ली। राजा की आज्ञा पाकर वह उस नगर के कुछ लोगों से मिली और पूछा कि घंटे की आवाज़ किस दिशा से आती है। लोगों ने बताया कि जंगल की ओर से। इस बात का पता चलते ही वह बूढ़ी दादी माँ जंगल की ओर गई और जंगल में पहुँचते ही उसने देखा कि पेड़ पर एक घंटा लटक रहा है और कुछ बंदर उस घंटे के सहारे एक डाली से दूसरी डाली पर उछल कूद कर रहे हैं और खेल रहे हैं। इस दृश्य को देखकर दादी माँ को पूरा मामला समझ आ गया। उसने अनुमान लगाया कि हो न हो, इन शरारती बंदरों के हाथ कहीं से यह घंटा लग गया और ये इसे बजाकर खुश हो रहे हैं। दादी माँ ने बंदरों से निपटने की तरकीब सोची और वापस नगर की ओर आई। किसी को कुछ पता चले, उससे पहले दादी माँ अंधेरे में अपने साथ कुछ चने लेकर वापस जंगल की ओर चली गई।
इधर गाँव में सुबह होते ही गाँव के सभी लोग दादी माँ की प्रतीक्षा में बैठे हुए थे। जब बहुत देर तक बूढ़ी दादी जंगल से वापस नहीं आई तो सबको लगा कि जंगल वाले भूत ने बूढ़ी दादी माँ को खा लिया। यह बात राजा तक पहुँची। राजा अत्यंत ही दुखी हुआ और सोचने लगा कि इस मुसीबत से किस प्रकार छुटकारा पाया जाएगा। एक तरफ़ जहाँ गाँव में सभी लोग चिंतित थे, उधर जंगल में बूढ़ी दादी बंदरों से निपटने तथा उनको चने की लालच देने में मगन थी। उसने चनों को ज़मीन पर डाल दिया। चने देखते ही सारे बंदर उस पर टूट पड़े और दादी ने मौका पाकर वह घंटा पेड़ से उतार दिया और जंगल के किसी तालाब में फेंक दिया और फिर राज्य में जा पहुँची। राजा और राज्य के बाकी लोगों ने बूढ़ी दादी को देखा और देखकर आश्चर्यचकित हो उठे। बूढ़ी दादी राजा के पास पहुँची और बोली, महाराज, अब वह भूत आपको और राज्य के अन्य लोगों को कभी परेशान नहीं करेगा। मैंने उसे सदा सदा के लिए मार डाला। राजा ने आश्चर्य भरे स्वर में पूछा कि तुमने उसे कैसे मारा? बूढ़ी दादी माँ बोली, महाराज, मुझे तंत्र मंत्र आता है। मैंने उस प्रेत को जला डाला। राजा ने उसे मुँह मांगा इनाम दिया। बूढ़ी दादी लौटते समय सोच रही थी कि जितना मूर्ख राजा, उतनी ही मूर्ख उसकी प्रजा। मुझे तो कोई तंत्र मंत्र आता ही नहीं। यदि ये अक्ल से काम लेते तो इन्हें इतना सारा धन मुझ पर व्यय नहीं करना पड़ता। इस कहानी का मोरल ये है कि ज्ञान मनुष्य के अंदर साहस, बल और आत्मविश्वास जगाता है और अज्ञानता मनुष्य को निर्बल, असहाय और कायर बना देता है। इसीलिए आवश्यकता है ज्ञान की। ज्ञान अर्जन करके हम अपने अंदर शक्ति का संचार कर सकते हैं। ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। तब तक स्लीप वेल, लिव बेटर।